नमस्कार दोस्तों, 27 सितंबर 2021 के daily news analysis current affairs discussion में आपका स्वागत है। देखते हैं कौन-कौन सी इंपॉर्टेंट न्यूज है। पहली न्यूज है Maoist influence down to just 41 districts. देखिए, रिसेंटली एक डाटा प्रोवाइड किया गया है मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के द्वारा अलग-अलग चीफ मिनिस्टर्स को और उनके ऑफिशियल्स को, और ऐसा बोला गया है कि हमारी देश की वो डिस्ट्रिक्ट्स जहां पे Left Wing Extremism एग्जिस्ट करता है, जहां पे माओइस्ट एग्जिस्ट करते हैं, वो बहुत कम हो गई हैं। Only 41 districts in the country presently are affected by left wing extremism, ऐसा बोलता है मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स का डाटा। 2010 की बात की जाए तो 2010 में 10 स्टेट्स में ऐसी 96 डिस्ट्रिक्ट्स थी जहां पे Left Wing Extremism था। आज की डेट में केवल 41 ऐसी, 41 ऐसी डिस्ट्रिक्ट्स बची हैं जहां पे Left Wing Extremism है, और इन 41 डिस्ट्रिक्ट्स में से भी 25 डिस्ट्रिक्ट्स ऐसी हैं जहां पे 85% वायलेंस होता है। मतलब ज्यादातर केसेस में Left Wing Extremism को हमने कंट्रोल कर लिया है। अब सवाल उठता है कि Left Wing Extremism है क्या? इसको आप नक्सलिज्म भी बोलते हैं, इसको आप माओइज्म भी बोलते हैं। इसके साथ एक और नाम एसोसिएटेड है जिसको बोला जाता है रेड कॉरिडोर। ठीक है, बेसिकली Left Wing Extremist को माओइस्ट ग्लोबली बोला जाता है, नक्सलाइट्स इंडिया में बोला जाता है। ये कौन लोग हैं? ये वो लोग हैं जो कि शुरुआत में सरकारी पॉलिसी से काफी नाराज हो गए और इन्होंने सरकार के अगेंस्ट हथियार उठा लिए। ये किसी भी प्रकार की पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी को नहीं मानते हैं और इनको ऐसा लगता है कि सरकार से जीता जा सकता है थ्रू एन आर्म्ड रेवोल्यूशन। तो ये सरकार के अगेंस्ट आर्म्ड रेवोल्यूशन करते हैं। एक वॉर सा इन्होंने छेड़ रखा है, वायलेंस के थ्रू इनोसेंट सिविलियंस को नुकसान पहुंचा के ये अपने कॉज को जस्टिफाई करने की कोशिश करते हैं। तो ये इनकी आइडियोलॉजी है। ठीक है भाई, अब ये जो माओइस्ट आइडियोलॉजी है ना, it is derived from the ideology of Maoism, जो कि आप कह सकते हो चाइना के माओ जेडोंग ने एस्पाउस की थी। तो चाइना के साथ रिलेटेड है ये माओइज्म। हमारे इंडिया में इस पर्टिकुलर Left Wing Extremism की आइडियोलॉजी को काउंटर करने के लिए मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के अंदर एक Left Wing Extremism डिवीजन बनाया गया था 19 अक्टूबर 2006 को, जो कि Left Wing Extremist इंसर्जेंसी के साथ डील करेगा इन अ होलिस्टिक मैनर। ये जो Left Wing Extremism डिवीजन है ये सिक्योरिटी रिलेटेड स्कीम्स को इंप्लीमेंट करता है which are aimed at capacity building in NWE affected states. ठीक है ना, तो ये डिवीजन मॉनिटर करता है Left Wing Extremism की सिचुएशन को और काउंटर मेजर्स टेक करता है अफेक्टेड स्टेट्स के अगेंस्ट। ठीक है भाई, तो जितने भी Left Wing Extremism affected states हैं वहां पे डेवलपमेंटल स्कीम्स चलाना, ओवरऑल इन स्टेट्स में ऐसी कंडीशंस लेके आना कि लोग Left Wing Extremism की तरफ ना जाएं। ऐसे स्टेट्स कौन-कौन से हैं? तो भाई छत्तीसगढ़, झारखंड, उड़ीसा, बिहार, वेस्ट बंगाल, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश और केरला।
अब हम देखते हैं न्यूज क्या है। न्यूज तो खैर मैंने आपको बता ही दी है कि अब केवल 41 डिस्ट्रिक्ट्स बची हैं हमारे देश में जो कि Left Wing Extremism से अफेक्टेड हैं, जिसमें से 25 डिस्ट्रिक्ट्स में 85% ऑफ द वायलेंस होता है। हालांकि इस प्रकार के अनाउंसमेंट को लेके ओवरऑल सारे स्टेट्स खुश नहीं है। जैसे कि झारखंड के चीफ मिनिस्टर हेमंत सोरेन साहब ने सेंटर के ऊपर इल्जाम लगाते हुए बोला है कि ये डिस्ट्रिक्ट का नंबर केंद्र की सरकार इसलिए कम कर रही है क्योंकि प्रति डिस्ट्रिक्ट केंद्र की सरकार को कुछ पैसा देना पड़ता है। जी हाँ, जितनी भी डिस्ट्रिक्ट्स Left Wing Extremism से एसोसिएटेड हैं, पर डिस्ट्रिक्ट 33 करोड़ रुपए का स्पेशल सेंट्रल असिस्टेंस और सिक्योरिटी रिलेटेड एक्सपेंडिचर स्कीम के अंदर पैसा आता है केंद्र सरकार की तरफ से राज्य की सरकारों के पास। तब चूंकि number of left wing affected sorry number of left wing extremism affected districts कम हो गई हैं, तो ये पैसा आना कम हो जाएगा। तो ऐसा बोल रहे हैं झारखंड के चीफ मिनिस्टर हेमंत सोरेन साहब। एक और बात है यहाँ पे कि ये जो सेंट्रल आर्म्ड पुलिस फोर्सेस के जो ऑफिसर्स होते हैं ना, जिनको राज्य की सरकारों में डिप्लॉय किया जाता है Left Wing Extremism को रोकने के लिए, इनका पैसा कौन उठाता है? उनका पैसा केंद्र की सरकार नहीं उठाती है, उनका पैसा राज्य की सरकार उठाती है। तो ये आपको पता होना चाहिए कि सेंट्रल आर्म्ड पुलिस फोर्सेस जब एक स्टेट में डिप्लॉय की जाती है तो उसका खर्चा राज्य की सरकारें केंद्र की सरकार को देती है। तो एक ये अच्छी बात ऐसे हो जाएगी कि कल की डेट में अगर सच में Left Wing Extremism कम होती है तो कम सीएपीएफ के पर्सनल्स को डिप्लॉय करना पड़ेगा, राज्य की सरकारों का खर्चा कम हो जाएगा, तो उससे ओवरऑल बाकी डेवलपमेंटल एक्सपेंडिचर्स में राज्य की सरकारें ज्यादा खर्चा कर पाएंगी। ठीक है भाई, ये सब बात है। अच्छा, अमित शाह जी ने यह भी बोला है कि प्राइम मिनिस्टर मोदी जी ने एक डिसीजन लिया है कि जो स्टेट्स खर्चा करते हैं on the deployment of CAPF, इसको थोड़ा कम किया जाएगा। जैसे फॉर एग्जांपल 2018-19 के कंपैरिजन में 2019-20 में सीएपीएफ के ऊपर राज्य की सरकारों का खर्चा 2900 करोड़ रुपए कम हो चुका है। इनफैक्ट ऐसा भी बताया जा रहा है कि Left Wing Extremism के इंसिडेंट्स भी कम हो गए। जैसे कि 2019 में इंसिडेंट्स थे 2258 और 31 अगस्त 2021 तक इंसिडेंट्स हो चुके हैं 349। नंबर ऑफ डेथ्स भी यहाँ पे बहुत कम हो चुकी हैं। 2009 में सालाना डेथ्स होती थी 908, इस साल अब तक केवल 110 डेथ्स देखने को मिली हैं। तो डेफिनेटली हम यहाँ पे इंप्रूवमेंट दिखा रहे हैं, ऐसा केंद्र की सरकार बोल रही है। जनरल स्टडीज पेपर 3 में न्यूज आपको काम आएगी। आगे बढ़ने से पहले वीडियो पे लाइक का बटन दोस्तों, अगर हो सके तो ज्वाइन बटन दबा के हेल्प करें। आपके ज्वाइन बटन दबाने से खासा मदद मिलती है, तो please click the join button if possible. Instagram पे फॉलो कर लीजिए, Telegram Group ज्वाइन कर लीजिए, हर चीज का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। वीडियो को लाइक और शेयर किए बिना मत जाइएगा। नेक्स्ट चलते हैं government group of minister set up to rationalise GST rates. देखिए, आपको पता है कि जीएसटी रिजीम के अंदर मल्टीपल टैक्स रेट्स हैं। तो यहाँ पे भारत सरकार ने Group Of Minister बनाया है, इसको लीड कर रहे हैं कर्नाटका के chief minister Basavaraj S Bommai. Actually में दो Group Of Ministers बनाए गए। पहला जो Group Of Ministers बनाया गया है जिसके हेड हैं कर्नाटका के चीफ मिनिस्टर बसवराज एस बोम्मई, इसका काम है rationalisation of tax rates and considering the merger of different tax slabs in two months. आपको पता होना चाहिए कि जीएसटी के अलग-अलग टैक्स स्लैब्स हैं इंडिया के, मतलब अलग-अलग प्रोडक्ट्स के हिसाब से अलग-अलग चीजों के ऊपर अलग-अलग जीएसटी लगाया जाता है। जैसे फॉर एग्जांपल कौन-कौन से टैक्स स्लैब्स हैं, कुछ चीजों के ऊपर कोई जीएसटी नहीं लगता, जीरो परसेंट, पांच परसेंट लगता है, बारह परसेंट, अठारह परसेंट, अट्ठाईस परसेंट। तो ये पांच टैक्स स्लैब्स हैं। उसके बाद कुछ गुड्स के ऊपर सेस लगाया जाता है, डिपेंड करता है कौन सा गुड्स है। प्रीशियस स्टोन्स और डायमंड्स के ऊपर भी जीएसटी लगाया जाता है। तो इस प्रकार के अलग-अलग आपके जीएसटी के रेट्स एप्लीकेबल हैं इंडिया के अंदर। ओके, तो इनको आप मर्ज करो, इनको रैशनलाइज करो, इसलिए Group Of Ministers यहाँ पे बनाए गए। ऑब्जेक्टिव क्या? ऑब्जेक्टिव ये है कि अभी का जो प्रेजेंट जीएसटी का रिजीम है उसमें हम अपने Revenue Neutral Rate को भी पूरा नहीं कर पा रहे हैं। जब जीएसटी रिजीम लाया गया था तब एक Revenue Neutral Rate तय किया गया था साढ़े पंद्रह परसेंट का। आप बोलोगे सर ये Revenue Neutral Rate क्या है? तो Revenue Neutral Rate is a structure of different rates established in order to match the current revenue generation. तो जब सेंट्रल एक्साइज से और सर्विस टैक्स से हम लोग स्विच ऑन किए थे जीएसटी के ऊपर, तो पहले जितना टैक्स रेवेन्यू आ रहा था और बाद में जितना टैक्स रेवेन्यू आ रहा है, तो बाद का टैक्स रेवेन्यू पहले के टैक्स रेवेन्यू से कम ना हो, कम से कम उतना पैसा तो हमारा टैक्स कलेक्शन में आए। इसके लिए एक रेट फिक्स किया गया Revenue Neutral Rate जीएसटी का। अब अलग-अलग टैक्स स्लैब से अगर एवरेज हम लोग पंद्रह दशमलव पांच परसेंट का भी टैक्स कलेक्शन कर पाते तो ओवरऑल पैसा कम नहीं होता। बट एक्चुअली में जो टैक्स कलेक्शन का रेट निकल के आ रहा है जीएसटी का, वो निकल के आ रहा है ग्यारह पॉइंट छह परसेंट। मतलब ओवरऑल कंप्लीट एवरेज जीएसटी का अगर हम पंद्रह दशमलव पांच परसेंट रख पाते तो इसको आप बोलते हैं Revenue Neutral Rate. हमारे जो टैक्स कलेक्शन है उसमें कमी नहीं होती, लेकिन यहाँ पे जो एवरेज टैक्स निकल के आ रहा है जीएसटी का वो ग्यारह पॉइंट छह परसेंट निकल के आ रहा है। उसका रीजन ये है कि अलग-अलग हेड्स के अंदर बहुत सारे जीएसटी एग्जेम्पशंस दे रखे हैं हमने, तो इसी को सॉर्ट आउट करने के लिए और हम अपने आप को Revenue Neutral Rate तक पहुंचा सकें, इसीलिए यहाँ पे ओवरऑल Group Of Ministers बनाए गए हैं under the leadership of Karnataka chief minister Basavaraj Bommai. इसमें और कौन-कौन लोग हैं? तो वेस्ट बंगाल के फाइनेंस मिनिस्टर अमित मित्रा, केरला के finance minister K N Balagopal, Goa, Bihar, Uttar Pradesh और राजस्थान के भी जीएसटी काउंसिल मेंबर्स यहाँ पे मेंबर हैं। एक और यहाँ पे Group Of Minister बनाया गया है जिसके हेड है महाराष्ट्र के deputy CM Ajit Pawar. Overall इस Group Of Ministers को बनाया गया जीएसटी सिस्टम रिफॉर्म्स के लिए। तो दो हैं, एक तो भाई आपका टैक्स रेट रैशनलाइजेशन और मर्जर ऑफ टैक्स स्लैब्स पे, और दूसरा जीएसटी सिस्टम रिफॉर्म्स को लेके। तो यहाँ पे आईटी टूल्स, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के टूल्स का इस्तेमाल करके टैक्स इवेजन को कम करना, टैक्स पेयर्स के कॉम्प्लियंस को अच्छा करना, इन सब चीजों को। अच्छा, एक चीज और बता दूं, टैक्स कॉम्प्लियंस के ऊपर और आईटी चैलेंजेस के ऊपर ओवरऑल पहले से दो सब ग्रुप्स एग्जिस्ट करते हैं, तो उन दो सब ग्रुप्स को सेकंड Group Of Ministers के अधीन कर दिया गया है ताकि ओवरऑल मैंडेट में क्लैश ना हो जाए। तो ये दो नए Group Of Ministers बने हैं, याद रखिएगा। GS paper two government policies and interventions में न्यूज आपको काम आएगी। तीसरी न्यूज है cancer cases higher in women, higher in men. Indian Council of Medical Research के हिसाब से कैंसर के केसेस मेन में ज्यादा है। अगर देखा जाए तो 52.4% of the cancer cases males में है और 47.4% of the cancer cases females में। अगर आप बात करो तो अगर जो बच्चे हैं जो कि 0 से 14 इयर्स के हैं, उनमें जो कैंसर्स हैं वो total number of seven cancers के 7.9% है। मतलब बच्चे 14 साल तक के बच्चे 7.9% of the all cancer cases हैं, ऐसा बोला जा रहा है ICMR की इस रिपोर्ट के द्वारा। रिपोर्ट क्या है, रिपोर्ट का नाम क्या है, तो clinico pathological profile of cancer in India, a report of the hospital based registries 2021, ये रिपोर्ट का नाम है। अगर रिपोर्ट का नाम अगर आप अपने नोट्स में लिख लो तो बेटर रहेगा। नोट्स में लिखने में होगा क्या कि बार बार आप पढ़ोगे तो इस रिपोर्ट के हिसाब से स्टैटिस्टिक्स कोट पर कोट कर पाओगे एग्जाम में। फिर बताया जा रहा है कि हेड और नेक रीजन के जो कैंसर्स हैं they form 31.2% of the total cancer cases. सबसे ज्यादा जो cancer cases हैं साइट वाइज तो 45 से 64 इयर्स के जो मेन हैं उनके अंदर प्रोस्टेट कैंसर के जो प्रेवलेंस है वो बहुत ज्यादा है। पैंसठ साल से ज्यादा के इंडिविजुअल्स में प्रोस्टेट कैंसर बहुत ज्यादा पाया जाता है। एक्चुअली में ओवरऑल आप देखो तो नेशनल कैंसर रजिस्ट्री प्रोग्राम के अंदर total number of cancers India में 96 हॉस्पिटल से रिपोर्ट किए गए हैं thirteen lakh thirty two thousand two hundred and seven cancer cases 2012 से लेकर 2019 के टाइम पीरियड में, जिसमें से छह लाख दस हजार चौरासी केसेस को उठाया गया एनालिसिस के लिए, कंप्लीटनेस के लिए और क्वालिटी ऑफ डाटा को देखने के लिए। इन छह लाख दस हजार चौरासी केसेस को जिसमें ये स्टडी कंडक्ट करी गई है, तीन लाख उन्नीस हजार अंठानवे, three lakh nineteen thousand ninety eight cancer जो कि 52.4% ये मेल्स में है और two lakh ninety thousand nine hundred eighty six, forty seven point six percent cases females में। खास बात यह है कि मेन में 48.7% ऑफ द कैंसर्स टोबैको से एफेक्टेड है। जो पान गुटखा खाते हैं ना आदमी, तो ओवरऑल उस पान गुटखा की वजह से जो माउथ वाला कैंसर हो जाता है, that is the main dominant factor. तो इन साइट्स, कैंसर इन साइट्स के रिस्पेक्ट में बात की जाए तो 48.7% ऑफ द कैंसर मेल्स में टोबैको की वजह से है और फीमेल्स में 16.5% of the cancer tobacco use की वजह से। अब इस साइट स्पेसिफिक कैंसर की बात की जाए तो मेल फीमेल से आगे हैं। कुछ स्पेसिफिक साइट्स में फीमेल कैंसर ज्यादा है। जैसे थायराइड कैंसर की अगर बात की जाए तो थायराइड कैंसर में ढाई परसेंट फीमेल्स एसोसिएटेड है, केवल एक परसेंट मेल्स एसोसिएटेड है। गाल ब्लैडर कैंसर में 3.7% फीमेल्स एसोसिएटेड है और 2.2% मेल्स एसोसिएटेड है। ओके, तो ये सब बातें यहाँ पे बताई जानी। कैंसर को सॉल्व करने के लिए, इसको ट्रीट करने के लिए कीमोथेरेपी को इस्तेमाल किया जाता है। कीमोथेरेपी में बहुत सारे अलग-अलग केमिकल्स को इंजेक्ट किया जाता है। ऐसा बोला जा रहा है कि ज्यादातर केसेस में जब कैंसर डिटेक्ट हुआ तो लगभग 8 से 30 दिनों में उसकी डायग्नोसिस शुरू हो गई। कीमोथेरेपी एक प्रकार का ड्रग ट्रीटमेंट है जहां पे powerful chemicals cancer growing cells को मारते हैं। ठीक है भाई, तो कीमोथेरेपी जो ड्रग्स हैं उनको इस्तेमाल किया जाता है। हालांकि कीमोथेरेपी ड्रग्स के बहुत सारे एसोसिएटेड कंसीक्वेंसेस भी होते हैं। कुछ केसेस में जो कीमोथेरेपी ड्रग्स हैं वो बोन मैरो डिजीज और इम्यून सिस्टम डिसऑर्डर्स को ठीक भी कर देते हैं, और कुछ केसेस में ये कीमोथेरेपी ड्रग्स के जो साइड इफेक्ट्स होते हैं वो बहुत डेडली होते हैं। GS paper 2 health issues में ये पर्टिकुलर स्टैटिस्टिक्स आप किसी हेल्थ से रिलेटेड पेपर में कोट कर सकते हो। Next, Iceland misses out on Europe's first female majority parliament. देखिए आइसलैंड की पार्लियामेंट का नाम है ऑल्थिंग। अभी एक सेकंड के लिए ऐसा लगा, कुछ समय के लिए ऐसा लगा कि भाई ये पहली यूरोप की ऐसी पार्लियामेंट बनेगी जहां पे फीमेल मेजॉरिटी में है। शुरुआत में ऐसा लग रहा था कि ये जो, अ, 63 सीट्स हैं आपकी आल्थिंग में, जिसको आप अल्फिंगी भी बोलते हो, अगर आप आइसलैंड में जाओगे तो आइसलैंड में इसको अल्फिंगी भी बोला जाता है, आइसलैंडिक अल्फिंगी, बट ओवरऑल इसको स्पेल किया जाता है अल्थिंगी। तो इस अल्थिंगी, ये यूनिकैमरल लेजिस्लेचर है आइसलैंड की, इसको 930 एडी में बनाया गया था। It is one of the oldest national parliaments in world. इसमें 63 सीट्स हैं। फाइनल जब इलेक्शन के रिजल्ट्स निकल के आए तो ऐसा लगा कि 30 सीटें, मतलब ये पता चला कि 30 सीटें वुमेन ने जीती हैं, बट शुरुआत में ऐसा लग रहा था कि इन 63 में से 33 सीट्स वुमेन जीतेंगी, बट फाइनली आप देखोगे कि 33 सीट्स मेन जीत गए और 30 सीटें वुमेन जीत गई। तो कुल मिला के वुमेन यहाँ पे मेजोरिटी में नहीं आ पाई हैं। अब तक कोई भी यूरोप की ऐसी कंट्री नहीं है जहां पे 50% के थ्रेशोल्ड को वुमेन ने क्रॉस किया हो। सबसे पास अगर कोई 50% के पहुंचा है तो वह स्वीडन, 47% आप कह सकते हो स्वीडन की पार्लियामेंट में वुमेन पहुंची हैं, और यहाँ पे आइसलैंड में पहुंच गई हैं 47.6%। अगर आप देखो तो आइसलैंड में किसी भी प्रकार का फीमेल रिप्रेजेंटेशन के लिए लीगल कोटा नहीं है, मतलब ऐसा नहीं, यूरोप की बहुत सी कंट्रीज में ऐसा है कि पार्लियामेंट में इतनी परसेंट वुमेन होना चाहिए, आइसलैंड में ऐसा कोई कोटा नहीं है। लेकिन हाँ, आइसलैंड में जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं उनकी इंटरनल जो पॉलिसीज हैं वो ये बोलती हैं कि हाँ भाई इतने परसेंट वुमेन तो होनी ही चाहिए। तो अगर आप आइसलैंड की बात करो तो it is considered a leader in gender equity. Okay, अगर आप देखोगे तो it was ranked as the most gender equal nation in the world for the twelfth year running in World Economic Forum released. तो अभी मार्च 2021 में जो वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की रिपोर्ट रिलीज हुई थी, यहाँ पे लगातार 12 साल से आइसलैंड को मोस्ट जेंडर इक्वल नेशन माना जाता है। यहाँ पे मेन और वुमेन दोनों को पेरेंटल लीव दी जाती है, मेन और वुमेन दोनों की सैलरी बराबर, इसके लिए प्रॉपर लॉ है, 1961 से वो इंप्लीमेंटेड है। अगर आप देखोगे तो ये पहली कंट्री है आइसलैंड जिसने एक फीमेल प्रेसिडेंट को 1980 में चुना हुआ है। हालाँकि दुनिया में ऐसी बहुत सी कंट्रीज हैं जहां पे 50% से ज्यादा वुमेन है पार्लियामेंट में। फॉर एग्जांपल रवांडा की अगर आप बात करोगे, अफ्रीकन नेशन है, यहाँ पे 61.3% of the parliament members are women. Cuba में 53.4% of the parliament is women. Nicaragua में 50.6% of the parliament is women. Mexico और यूएई में 50% of the parliament is women. United Kingdom का हाउस ऑफ कॉमन्स में 34.2% of the parliament are women और यूएस में 27.6% of the parliament are women. आप बता सकते हो कि हमारी, नीचे कमेंट बॉक्स में बताओ, हमारी parliament Lok Sabha plus Rajya Sabha combined में टोटल कितनी वुमेन है, कितना percent of the parliament in India is women, नीचे कमेंट बॉक्स में बताइए। आइसलैंड के पीएम कौन है? कैटरिन जैकोब्स डॉटर, ठीक है। आइसलैंड यहाँ पे आपको नजर आ रहा है नॉर्वेजियन सी के नॉर्थ में, it is a part of North Atlantic Ocean. GS paper 2 international relations में न्यूज काम आएगी। फिर नेक्स्ट न्यूज है SanMarino votes to legalise abortion in historic referendum. San Marino की बात की जाए तो ये एक बहुत टाइनी रिपब्लिक है, इटली से चारों तरफ से घिरा हुआ है। ऐसे बहुत से टाइनी रिपब्लिक्स हैं आपके यूरोप में, एक SanMarino है, एक रोम है, ठीक है ना। अब यहाँ पे ये जो SanMarino टाइनी रिपब्लिक है, यहाँ पे अब abortion को लीगलाइज कर दिया गया। इससे पहले इनका जो 1865 का लॉ था वो ये बोलता था कि अगर कोई वुमेन abortion करवाती है तो उसको 3 साल तक की जेल की सजा हो गई है, हो सकती है। लेकिन अब यहाँ पे abortion को लीगल कर दिया गया। एक्चुअली में 77.3% ऑफ द वोटर्स ने बोला है कि 12 वीक्स ऑफ द प्रेगनेंसी तक abortion लीगलाइज होने चाहिए और उसके बाद अगर मदर की लाइफ को खतरा है, it is there is a grave danger to mother's life, तो उस केस में abortion लीगल होना चाहिए। ओके, आप देखिए तो यूएस में, ये सॉरी यूरोप में जो पोलैंड नाम की कंट्री है और जो यूएस स्टेट ऑफ टेक्सास है, वहां के जो abortion लॉज है काफी रिग्रेसिव बताए जाते हैं, मतलब यहाँ पे abortion उतने अलाउड है नहीं। रिसेंटली मैक्सिको में भी abortion से रिलेटेड बातें हुई हैं। मैक्सिको की सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि अगर आप abortion को पीनलाइज करते हो तो ये अनकॉन्स्टिट्यूशनल है। मैक्सिको की सरकार कुछ और बोलती है। SanMarino में अब abortion अलाउ कर दिए गए हैं, पहले 3 साल तक की सजा थी, अब सजा नहीं है। पहले क्या होता था कि SanMarino से जो लेडीज थी वो निकल के इटली जाती थी और इटली में लगभग 1500 यूरो या फिर सत्रह सौ पैंसठ डॉलर में वो abortion करवाती थी। अब वो लीगली अपनी कंट्री के अंदर abortion करवा पाएंगे और ये बहुत ज्यादा जरूरी भी।
था। याद रखिएगा कि ये जो SanMarino है इट फॉल्स अंडर इटली, चारों तरफ से ये इटली से घिरा हुआ है। अच्छा, माइक्रो स्टेट्स की बात की जाए तो यूरोप के अलावा the Mediterranean island of Malta and the micro states of Andorra and Vatican City, यहां पे अभी भी abortion बैंड है। वो जो रोम मैंने बोला है वो वेटिकन सिटी की ही कैपिटल है, तो अंडोरा और वेटिकन सिटी ये दो माइक्रो स्टेट्स हैं और उसके साथ साथ SanMarino. ये पहले abortion को बैन करते थे, SanMarino में abortion बैन नहीं है। अंडोरा वेटिकन सिटी में अभी भी abortion बैन है। मेडिटेरेनियन आइलैंड ऑफ माल्टा में अभी भी abortion बैन है, याद रखिएगा। जब दुनिया भर की बात की जाए, अगर abortion के स्टैटिस्टिक्स को देखा जाए तो abortion ज्यादातर जगहों पे अलाउड है देखा जाए तो। According to a United Nations report with data gathered up to 2019, abortion is allowed in 98% of the countries to save a woman's life. एक वुमेन की लाइफ को सेव करने के लिए अंठानवे प्रतिशत कंट्रीज में abortion अलाउड है, मतलब abortion अलाउड है। अच्छा, और क्या क्या रीजंस हैं यहाँ पे abortion को अलाउ करने के? तो फिजिकल हेल्थ को प्रोटेक्ट करने के लिए abortion अलाउड है 72% कंट्रीज में, मेंटल हेल्थ को प्रोटेक्ट करने के लिए 69 कंट्रीज में। जैसे फॉर एग्जांपल किसी लेडी का रेप हो जाता है और उसके चलते वो प्रेग्नेंट हो जाती है, तो ऐसे केसेस में भी वहां पे abortion अलाउड है। फीटल इंपेयरमेंट के केसेस में 61% कंपनीज में abortion अलाउड है। इकोनॉमिक और सोशल रीजंस की वजह से 37% कंट्रीज में abortion अलाउड है। ओके, वुमेन की रिक्वेस्ट के बेसिस पे abortion 34% ऑफ द कंट्रीज में अलाउड है, जिसमें यूएस आता है, कनाडा आता है, ज्यादातर यूरोपियन कंट्रीज आती हैं, चाइना आता है। मतलब कि इन कंट्रीज में अगर वुमेन रिक्वेस्ट करती है कि भाई हमें अबॉर्ट करने दिया जाए बच्चा, तो abortion यहाँ पे अलाउड है। इंडिया की बात की जाए तो इंडिया में medical termination of pregnancy amendment act 2021 के थ्रू अब 24 हफ्ते तक आप प्रेगनेंसी को टर्मिनेट कर सकते हो। पहले ये लिमिट 20 हफ्ते थी, अब 24 हफ्ते कर दी गई है, लेकिन इसमें कुछ टर्म्स एंड कंडीशंस लगाई गई हैं। अगर पहले 12 हफ्तों में बच्चा गिराना है तो एक डॉक्टर को आपको टेस्टिफाई करना पड़ेगा कि हाँ भाई आप बच्चा गिरा सकते हो। अगर 12 हफ्ते के बाद और 20 हफ्ते से पहले अगर आपको abortion करना है तो दो डॉक्टर्स का टेस्टिफाई करेंगे कि हाँ भाई कंडीशंस फुलफिल्ड हैं, आप abortion कर सकते हो। अगर मां की जान को खतरा है तो ऐसे केसेस में गेस्टेशन पीरियड मैटर नहीं करता, उस केस में वैसे भी abortion करना ही है, कितना भी समय की प्रेगनेंसी हो। अगर मां की जान को खतरा है तो abortion करना ही करना है। जो भी abortion करने के कंटेक्स्ट में अपनी राय दे रहा है कि हाँ यहाँ abortion होना चाहिए या नहीं होना चाहिए, वो मेडिकल प्रैक्टिशनर होना चाहिए, रजिस्टर्ड मेडिकल, रजिस्टर्ड मेडिकल प्रैक्टिशनर होना चाहिए under the law in India. GS paper 2 health और इश्यूज रिलेटेड टू वुमेन में न्यूज आपको काम आएगी। और आज की आखिरी news, ASSAM'S RICE WINE Judima gets GI tag. देखिए, Dimasa community जो है आसाम की, वो एक वाइन ब्रू करती है, एक वाइन को बनाती है, वाइन मतलब शराब, अल्कोहलिक ड्रिंक है, वाइन को बनाती है जुदीमा। इस जुदीमा को अब ज्योग्राफिकल इंडिकेशन टैग किया गया।
इस वाइन को राइस से बनाया जाता है और एक सर्टेन हर्ब से बनाया जाता है। और आप कह सकते हो कि पहली बेवरेज है, पहली ऐसी ड्रिंक है जिसको नॉर्थ ईस्ट से ये GI TAG का लेबल मिला है। याद रखिएगा, Judima wine, Assam rice wine Judima gets GI tag. तो फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पे Dimasa community आसाम की न्यूज में, इसको याद रखिएगा। राइस वाइन जुदिमा को यहाँ पे GI TAG मिला है, आसाम से मिला है, इस बात को याद रखिएगा। अगर आप जुदिमा ड्रिंक की बात करो तो it is intrinsic to social and cultural life of Judima. Okay भाई, पिछली बार आसाम में कार्बी एंगलोंग डिस्ट्रिक्ट को एक अपनी जिंजर के लिए GI TAG मिला था। अब 14 साल बाद आसाम में किसी चीज को GI TAG मिल रहा है। ओवरऑल अगर आप देखो तो पिछले हफ्ते ही मणिपुर में दो इंडिजीनियस प्रोडक्ट्स को GI TAG मिला है। एक है तमेंगलोंग ऑरेंज और एक है हतई चिली, जो कि आपके मणिपुर के हिल्स में उगाया जाता है। GI TAG की बात की जाए तो इशू किया जाता है as per geographical indications of goods registration and protection act 1999। एक एंटरप्रेन्योर को या ग्रुप ऑफ बिजनेसमैन को दिया जाता है। रीजन स्पेसिफिक होता है जीआई, तो कोई एक ज्योग्राफिकल इंडिकेशन मतलब ज्योग्राफिकल ओरिजिन के प्रोडक्ट्स को केवल उस ज्योग्राफिकल ओरिजिन से लाके बेचा जा सकता है। तो नागपुर के ऑरेंजेस हैं, तो भैया महाराष्ट्र के, सॉरी या फिर कह लो उत्तर प्रदेश में पैदा होने वाले संतरों को आप नागपुर ऑरेंजेस कह के नहीं बेच सकते, क्योंकि उनका अलग ज्योग्राफिकल इंडिकेशन टैग है। तो GI TAG यूनिक गुड्स को दिया जाता है अकॉर्डिंग टू their location, और फिर उस लोकेशन के सर्टिफाइड प्रोडक्ट्स को ही उस नाम से बेचा जाएगा। ओवरऑल ये GI टैग्स इशू किए जाते हैं under the GI goods registration and protection act 1999। इसको इशू कौन करता है? तो ज्योग्राफिकल इंडिकेशन रजिस्ट्री इशू करती है, जो कि काम करती है department of industry promotion and internal trade, ministry of commerce and industry के अंदर। GS paper 3 intellectual property right में न्यूज आपको काम आएगी। Thank you for watching friends. Join किए ज्वाइन किए बिना मत जाना, लाइक और सब्सक्राइब कर।